आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी, एकदम गाढ़ी और रबड़ीदार खीर। इस खीर को बनाने के लिए हमने कोई मिल्क मेड का भी यूज़ नहीं किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं खीर बनाना। खीर बनाने के लिए हमने एक लीटर दूध लिया है। आप कोई सा भी दूध ले सकते हैं, पर गोल्ड वाला दूध यहाँ सबसे अच्छा रहेगा। इसे हम उबलने के लिए गैस पर रख देंगे। अब हम एक कटोरी में चावल लेंगे। यहाँ आधा Cup चावल लिया है मैंने और इसे हम धोकर ले लेंगे। दो चार बार पानी बदलते हुए इसे बहुत अच्छे से धोकर छलने में डालकर पानी निकाल देंगे। और ये देखिए दूध में हमारे उबाल आ चुका है। इस तरह से दूध में उबाल आने के बाद उबलते हुए दूध में हम धुले हुए चावल डाल देंगे। इससे चावल बहुत ही जल्दी पक जाते हैं। तो मैं ये चावल डाल देती हूँ। चावल मैंने यहाँ पर बासमती की टुकड़ी ली है। आप कोई से भी चावल ले सकते हैं, पर इससे जल्दी पकती है खीर। तो उबलते हुए दूध में हम चावलों को दो से तीन मिनट पकाएँगे। इतने में ही चावल हमारे पक जाएँगे। ये देखिए खीर हमारी गाढ़ी सी हो गई है और चावल पक गए हैं। तो अब हम इसे अलग गैस पर रख देते हैं और आगे की तैयारी करते हैं। इसके लिए हम गैस पर कढ़ाई चढ़ाएँगे और एक चम्मच इसमें मेल्टेड बटर डालेंगे। आप इसमें देसी घी भी ले सकते हैं, पर बटर से ये बहुत ही टेस्टी बनती है। अब हम इसमें चार हरी इलायची और आठ से दस बादाम डालेंगे। आठ से दस हम इसमें काजू डाल देंगे और इन्हें हम कुछ सेकंड के लिए रोस्ट कर लेंगे। अब हम इसमें एक मुट्ठी किशमिश डाल देंगे। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स इसमें ले सकते हैं। थोड़े हम इसमें पिस्ता डाल देंगे। पिस्ता मैंने यहाँ टुकड़ी ली है। आप चाहे तो काजू और बादाम की भी टुकड़ी ले सकते हैं, पर इस वाली रेसिपी में आप इससे इसी तरह बनाएँगे तो ज़्यादा अच्छे लगेगी। तो अब हम इसमें एक कटोरी शक्कर डाल देंगे। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप शक्कर की जगह शुगर फ्री का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे कैरमलाइज होने देंगे। तो यहाँ हम आँच को मीडियम कर देंगे और इसको चलाते हुए पकने देंगे। कुछ ही देर में शक्कर हमारी मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। ये देखिए, ये पिघलने लगी है। हमने शक्कर को कैरमलाइज करने के लिए पानी या दूध किसी का भी यूज़ नहीं किया है। हमने इसमें कुछ भी नहीं डाला है। आप चाहें तो शक्कर को कैरमलाइज करने के लिए एक चम्मच दूध का यूज़ कर सकते हैं। जब इस तरह से खीर बनाते हैं ना तो उसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है। ये बटर स्कॉच नट्स के जैसा टेस्ट देता है। जब इस तरह से हमारी शक्कर कैरमलाइज हो जाएगी तब हम इसमें जो दूध और चावल हमने उबाला है वो इसमें डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें दूध और चावल डाल देंगे और इसे मिक्स करते जाएँगे। तो ये मैंने सारा दूध और चावल डाल दिए इसमें और इसे अब हम कुछ देर पकने देंगे। ये देखिए कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी है इसकी। बस इसमें थोड़ा उबाल आ जाएगा तो ये हमारी खीर तैयार हो जाएगी।
तो इसे इस तरह से मिक्स करते जाएंगे और मीडियम आंच पर इसको कुछ देर पकने देंगे। ये देखिए उबाल आ चुका है और खीर का कलर देखिए, बहुत ही प्यारा कलर आया है इसका, क्योंकि शक्कर को हमने कैरमलाइज करके डाला है तो उसका जो कैरेमल टेक्सचर, उसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। जबकि हमने ना तो खीर को घंटों उबाला है और ना ही इसमें मिल्क मेड डाला है, इसे हमने सिर्फ दूध से ही बनाया है। अब हम इस खीर को सर्व कर लेंगे। आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें या फिर आप इसे ठंडा करके फ्रिज में रखकर सर्व करें, ये बहुत ही अच्छी लगती है दोनों ही तरह से। तो ये तैयार है हमारी खीर। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे आपको कौन सा वीडियो देखना है वो आप मुझे कमेंट में लिख दीजिए और ये वीडियो आपको कैसा लगा वो भी आप मुझे कमेंट में लिख सकते हो। Thank you.